बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में नवगठित राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार बारह फरवरी को बजट सत्र के पहले दिन विश्वास मत हासिल करेगी। मंगलवार को होने वाले इस फ्लोर टेस्ट से पहले सत्तापक्ष और विपक्ष अपनी अपनी रणनीति तैयार करने में जुट गई है। बीजेपी ने अपने विधायकों को दो दिन के लिए बोधगया बुलाया है। प्रशिक्षण शिविर के बहाने बीजेपी ग्यारह फरवरी तक अपने विधायकों को बोधगया में रखेगी। जेडीयू ने अपने विधायकों को मंत्री श्रवण कुमार के आवास पर लंच के लिए बुलाया। जेडीयू अपने विधायकों को नजर उन पर नजर बनाना चाहती है। दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी के विधायक की तीन बजे से तेजस्वी यादव के आवास पर मीटिंग है। आरजेडी ने अपने विधायकों को बारह फरवरी के दिन सदन में मौजूद रहने का व्हिप जारी किया है। वहीं कांग्रेस के विधायक अभी भी हैदराबाद में और सोलह विधायक ग्यारह फरवरी को पटना पहुंचेंगे। उधर फ्लोर टेस्ट के पहले एनडीए में हम नेता जीतन राम मांझी को मनाने की कोशिश जारी है। सूत्रों के हवाले से खबर मिली है कि मांझी को राज्यसभा भेजा जा सकता है। दरअसल मांझी नीतीश कैबिनेट में एक और मंत्री पद की मांग कर रहे हैं, जबकि उनके बेटे को ही सरकार में मंत्री बनाया गया। बिहार की छह राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव हो रहा है, जिसमें से एनडीए की तीनों सीटों में से एक सीट पर मांझी को राज्यसभा में भेजा जा सकता है। यूनाइटेड जनता दल के अध्यक्ष नीतीश कुमार ने अट्ठाईस जनवरी को नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। नीतीश कुमार ने महागठबंधन विपक्षी गुट इंडिया से नाता तोड़कर भारतीय जनता पार्टी के साथ एक नई सरकार बनाई है। नए विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव भी बारह फरवरी को निर्धारित है और उसी दिन राज्य आर्थिक सर्वेक्षण भी पेश किया जाएगा। राजद के अवध बिहारी चौधरी के स्थान पर नए विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव होगा। अब ये समझते हैं कि बिहार विधानसभा का नंबर गेम क्या है। देखिए, राजद उन्यासी, बीजेपी अठहत्तर और जेडीयू यानी कि jdu पैंतालीस, कांग्रेस उन्नीस, सीपीआई एमएल बारह और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा चार, सीपीआई दो, सीपीआई एम दो, एआईएमआईएम एक और दो निर्दलीय। नीतीश कुमार की जदयू और भाजपा के पास कुल मिलाकर एक सौ तेईस विधायक हैं। ये सरकार बनाने के लिए आवश्यक बहुमत के आंकड़े एक सौ बाईस से केवल एक ज्यादा है। भाजपा को हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा का भी समर्थन प्राप्त है, जिसके चार विधायक हैं। एनडीए को एक निर्दलीय विधायक का भी समर्थन प्राप्त है। इस तरह बीजेपी जदयू नीति गठबंधन के पास एक सौ अट्ठाईस विधायक हैं और एनडीए आसानी से बहुमत साबित करने की स्थिति में नजर आ रही है।